Hello friends and welcome to options for tomorrow. आप सब लोग बहुत बहुत स्वागत है। इसी तरीके से प्यार दिखाते रहिए, वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। आज मार्केट लगातार गैप अप गैप अप दे रही है। मींस कल हमने जो बात की थी कि कहीं ना कहीं अगर मार्केट एक अच्छा गैप अप देती है तो ऑब्वियस सी बात है 20,000 एक नया सपोर्ट बनकर आएगा NIFTY के लिए। और अभी ऑप्शन चेन में हम चलकर यही चेक करेंगे कि क्या 20,000 एक नया सपोर्ट NIFTY के लिए तैयार हो रहा है या नहीं। फिलहाल 5 मिनट्स के टाइम फ्रेम पे जो मैंने आपको लेवल्स दिए थे टेलीग्राम में वो सभी मार्क कर दिए हैं मैंने। Two thousand twenty, twenty thousand two hundred five, twenty thousand one fifty five, twenty thousand one hundred ten फिलहाल के जिस रेंज में मार्केट मूव कर रहा है। और जो प्रीमियम हमने ऐड किया था आप लोगों को याद होगा 19,500 का कॉल, उसका प्राइस अब पहुंच चुका है 723। और जिन लोग लगातार वीडियो देख रहे होंगे वो जानते होंगे 215 पर हमने इसे ऐड किया था 1-2 तारीख के आसपास वॉचलिस्ट में, और मैंने बोला था इसको हम लगातार ट्रैक करेंगे क्योंकि ये बहुत अच्छा एक प्रीमियम बनकर जाने वाला है जब मार्केट 19,450 को क्रॉस कर देगी उसके बाद। और उसके बाद से आप लगातार इस प्रीमियम को देख रहे हैं, 215 से लेकर आज 725 तक ये प्रीमियम मूव कर चुका है। चलिए फिलहाल <clears throat> ऑप्शन चेन में चलते हैं बिना किसी देरी के, और आप वीडियो को लाइक आप कर ही चुके होंगे तो ऑप्शन चेन में चल के देख। सबसे पहले NIFTY आज एक्सपायरी भी है 14 SEPTEMBER को, जिसमें कहीं ना कहीं फॉल के चांसेस बन सकते हैं। अब वो फॉल के चांसेस कहां से बनेंगे, कौन से प्राइम, कौन से प्राइस से गिरेगा, कौन से प्राइस पे बढ़िया सपोर्ट आएगा, वो सब कुछ ऑप्शन चेन में देखते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। फिलहाल अगर आप NIFTY का ऑप्शन चेन देखें तो four lakh sixteen thousand का ओपन इंटरेस्ट, जो सबसे बड़ा ओपन इंटरेस्ट है वो दिखाई दे रहा है 20,200 पर। तो मींस 20,200 फिलहाल एक बहुत अच्छा रेजिस्टेंस बन सकता है क्योंकि one lakh eighty seven, eighty six thousand के आसपास चेंज इन ओआई भी काफी अच्छा है। बात करें 20,150 की, तो 20,150 को अगर आप देखेंगे तो 1,70,000 का चेंज इन ओआई है कॉल राइटिंग में, साथ के साथ पुट राइटिंग में one lakh eighty eight thousand approx change in OI है, काफी हैवी नंबर के साथ। और एक बहुत अच्छा सपोर्ट 20,100 पर दिख रहा है, जहां पर change in OI almost 3 lakh के आसपास है। 3,86,000 का ओपन इंटरेस्ट भी है, three lakh forty seven, twenty thousand fifty, twenty thousand one hundred very good support बनते हुए नजर आ रहे हैं। Twenty thousand fifty, twenty thousand one hundred, twenty thousand one hundred fifty कहीं ना कहीं एक सपोर्ट बनने की, सॉरी 20,150 एक टाइट जोन बनने की कोशिश कर रहा है, क्योंकि यहाँ पर जहां हम देख रहे हैं 1,70,000 है, ये 70,000 नहीं है, 1,70,000 के आसपास जो है कॉल राइटिंग में चेंज इन वाई नजर आ रहा है और साथ के साथ 1,88,000 में हमको पुट राइटिंग नजर आ रही है। तो थोड़ा सा ये टाइट जोन है 20,150 बिका और उसके ऊपर 20,200, 20,250 और ये काफ़ी अच्छे रेजिस्टेंस नज़र आ रहे हैं। तो फिलहाल मार्केट का जो एक रेंज है वो 20,050 से लेके कहीं ना कहीं 20,250 के बीच में है, ये एक जिसमें 20,150 एक मिड जोन नज़र आ रहा है NIFTY के लिए। तो फिलहाल चार्ट में चल के एक बार ये लेवल्स देखते हैं कहाँ पर क्या है, और 150 एक मिड जोन है, तो यहाँ पर हो सकता है आपको कुछ इस तरीके के मूवमेंट देखने को मिले। थोड़ा सा वेट करिएगा, RSI थोड़ा सा 40 के पास आता है तो शायद मार्केट आपको कुछ इस तरीके से मूव करने की कोशिश करे। 20,050 पे हमने देखा है एक सपोर्ट भी है और वो काफ़ी नीचे है। 20,050, 20,055 मैंने आपको टेलीग्राम पर भी लेवल दिया हुआ है। 20,100 भी एक सपोर्ट है छोटा, ये लेवल सपोर्ट है जो कल का ऑल ऑलमोस्ट हाई था एंड में, तो ये भी एक सपोर्ट है, ये भी एक सपोर्ट है, ये सपोर्ट 1 है, ये सपोर्ट 2 है। ये हमारा थोड़ा सा टाइट जोन है 150 के पास वाला जोन, और 2200 हमारे लिए पहला रेजिस्टेंस है R1, और ऊपर 2050 के आसपास 250 हमारा R2 है। तो ये सारे लेवल्स आप मार्क कर लीजिएगा, आपको काफ़ी हेल्प हो जाएगी। बाकी अब चलते हैं BANK NIFTY की तरफ। तो BANK NIFTY 46,130 का लेवल मैंने आपको टेलीग्राम पर दिया है, फिलहाल वहां से एक रेजिस्टेंस लेने की कोशिश कर रहा है। नीचे एक लेवल है 46,060 का, उससे नीचे 45,940। तो Option Chain में चलते हैं, क्लियर कर लेंगे ज़्यादा क्लियर रेंज क्या है BANK NIFTY का, क्या सपोर्ट और क्या रेजिस्टेंस है। आप लोग यार कमेंट करके बताते रहना किस तरीके से आपको हेल्प हो रही है, काफ़ी अच्छा लगता है आप लोग कमेंट करके बताते हैं। तो bank NIFTY bank NIFTY का Option Chain देखें तो एक इंपॉर्टेंट लेवल जो कि है 46,000, आप सभी लोग जानते हैं। तो 46,000 कहीं ना कहीं एक सपोर्ट बनने की कोशिश करेगा। नई एक्सपायरी है, ये ध्यान रखिएगा। कल BANK NIFTY की एक्सपायरी थी, आज से नई एक्सपायरी शुरू हुई, तो हो सकता है थोड़े नंबर्स आपको कम दिखाई दे एज कंपेयर टू NIFTY, क्योंकि NIFTY आज एक्सपायरी है, बहुत सारे बहुत सारे बायर्स और सेलर्स आ चुके हैं, वो ऑलमोस्ट वीक एंड पर आ चुके हैं एक्सपायरी के। और ये BANK NIFTY की नई एक्सपायरी शुरू हुई तो अभी कुछ कॉन्ट्रैक्ट्स कम होंगे। तो फिलहाल 65,000 के आसपास चेंज इन हुई, 46,000 के आसपास दिख रहा है, जो कहीं ना कहीं इसको एक सपोर्ट बनाने की कोशिश कर रहा है। साथ के साथ रेजिस्टेंस देखें और 46,100 की बात करूं तो 1,07,000, 8,000 इधर चेंज इन वाई है, 1,03,000 इधर भी चेंज इन वाई, तो कहीं ना कहीं ये थोड़ा सा एक टाइट जोन है।
Forty six thousand one hundred, forty six thousand two hundred को देखूं तो forty six thousand two hundred obvious सी बात है कहीं ना कहीं एक रेजिस्टेंस होगा। तो फिलहाल अभी मार्केट का जो रेंज है वो 46,000 से लेके 46,200 है, जिसमें 46,100 एक हमारा टाइट जोन है। लेट्स चेक bank NIFTY कहाँ मूव कर रहा है। आप लोग वीडियो को लाइक जरूर करते रहिएगा क्योंकि अच्छे लाइक्स आएंगे तो मैं आज कोशिश करूंगा 12:30 वाला ऑप्शन चेन करने के लिए, जिसमें आपको फिर से कोई अपडेट ऑप्शन चेन में चेंजेस आते हैं तो वो हम ट्रैक कर पाएंगे। 46,100 का लेवल ऑलमोस्ट यही है जो कहीं ना कहीं एक टाइट जोन है। तो फिलहाल मार्केट कुछ इस तरीके से मूव करने की कोशिश कर रहा है। साथ साथ इधर भी RSI ऑलमोस्ट 60 के आसपास आने वाला है और सपोर्ट देखें तो 46,000 के आसपास एक सपोर्ट दिखाई दे रहा है, जहां से मार्केट ने मॉर्निंग में सपोर्ट लिया भी है और रेजिस्टेंस कहीं ना कहीं 46,200 दिखाई दे रहा है। तो फिलहाल काफ़ी हाई मूवमेंट होने के बाद जिस तरीके से NIFTY ने मूवमेंट लिया लगातार काफ़ी अच्छा, तो हो सकता है कि अब आपको एक पॉज मोड देखने को मिले, जो हमने वनडे के चार्ट में भी देखा है कि कहीं ना कहीं एक पॉज मोड में मार्केट जा सकता है, कि हो सकता है एक दो कैंडल्स आसपास ही बनती हुई नजर आए वनडे के चार्ट पे भी। तो थोड़े से कंफर्मेशंस का वेट करें, जैसे कोई कंफर्मेशन मिले, कोई अच्छा ट्रेड मिले तो ट्रेड लें। कमेंट करके जरूर बताइएगा, वीडियो को लाइक जरूर करिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब जरूर करके रखें। और मैं मिलता हूँ आपको फिर से नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.